हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल HarshwetaSingh पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम शारीरिक शिक्षा के इतिहास को ही कंटिन्यू करेंगे। इससे पहले हमने यूनान का इतिहास, रोम का इतिहास, डेनमार्क का इतिहास और जर्मनी का इतिहास पढ़ा था। आज की वीडियो में हम स्वीडन में शारीरिक शिक्षा का इतिहास देखेंगे। तो चलिए देख लेते हैं इसमें है क्या। तो क्वेश्चन नंबर 106 है, स्वीडन में शारीरिक शिक्षा को, सॉरी यहाँ पे को हो जाएगा, स्वीडन में शारीरिक शिक्षा को ऊंचा दर्जा दिलाने में किस विद्वान का हाथ था? इसका आंसर है पर हेनरिक लिंग। ठीक, स्वीडन में शारीरिक शिक्षा को ऊंचा दर्जा, ऊंचा दर्जा दिलाने में पर हेनरिक लिंग का हाथ था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 107, पर हेनरिक लिंग कब से कब तक थे? पर हेनरिक लिंग कब से कब तक थे? इसका आंसर है 1776 से अठारह सौ उनतालीस। 1776 से अठारह सौ उनतालीस पर हेनरिक लिंग थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 108, पर हेनरिक लिंग ने जिम्नास्टिक को कितने समूहों में बांटा था? पर हेनरिक लिंग ने जिम्नास्टिक को कितने समूहों में बांटा था? इसका आंसर है चार समूहों में। पर हेनरिक लिंग ने जिम्नास्टिक को चार समूहों में बांटा था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 109, पर हेनरिक लिंग ने जिम्नास्टिक को कौन से चार समूहों में बांटा था? ठीक है, चार समूहों में बांटा था, लेकिन वो समूह कौन कौन से थे ये एग्जाम में पूछ लेता है आपके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो वो चार समूह थे आपके। पहला है शैक्षिक जिम्नास्टिक, दूसरा है सैनिक जिम्नास्टिक, तीसरा है स्वास्थ्यवर्धक जिम्नास्टिक, चौथा है कलात्मक जिम्नास्टिक। ठीक, ये चार समूह आपके हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 110, स्वीडन में लिंग के विचारों से प्रभावित होकर राजकीय जिम्नास्टिक केंद्रीय संस्थान की स्थापना कम, कब की गई? ठीक है, स्वीडन में यानी कि पर हेनरिक लिंग के विचारों से प्रभावित होकर राजकीय जिम्नास्टिक केंद्रीय संस्थान की स्थापना कब की गई? इसका आंसर है 1814 ईस्वी में। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 111, पर हेनरिक लिंग की याद में उनकी बरसी के दिन कौन सा समारोह आयोजित किया गया? पर हेनरिक लिंग की याद में उनकी बरसी के दिन कौन सा समारोह आयोजित किया गया? इसका आंसर है लिंगयार्ड समारोह। ठीक है, ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। आपके लिंगयार्ड से जितने भी क्वेश्चन बढ़ रहे हैं हर एक क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है, आप अच्छे से पढ़िएगा, ध्यान रखिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भूलिएगा मत आप लोग। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 112, प्रथम लिंगयार्ड समारोह कब आयोजित किया गया? ठीक, प्रथम लिंगयार्ड समारोह कब आयोजित किया गया? इसका आंसर है उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी स्टॉकहोम में। ठीक है, प्रथम लिंगयार्ड समारोह उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में स्टॉकहोम में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 113, लिंगयार्ड समारोह में कौन-कौन से कार्यक्रम को शामिल किया गया? लिंगयार्ड समारोह में कौन-कौन से कार्यक्रम को शामिल किया गया? इसका आंसर है जिम्नास्टिक व्यायाम की प्रदर्शनी तथा शारीरिक शिक्षा पर विश्व सम्मेलन। ठीक है, आपके लिंगयार्ड समारोह में जिम्नास्टिक व्यायाम की प्रदर्शनी तथा शारीरिक शिक्षा के विश्व सम्मेलन को शामिल किया गया था। मैं आपको बार-बार बोल रही हूँ कि लिंगयार्ड से संबंधित जितने भी क्वेश्चन हैं सारे इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान से पढ़िएगा कि लिंगयार्ड समारोह किसके याद मनाया जाता था या प्रथम लिंगियाड द्वितीय लिंगियाड कब मनाया गया, सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान रखिएगा। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 114, लिंगियाड समारोह में कौन कौन से देश शारीरिक व्यायाम को प्रदर्शन किया? लिंगियाड समारोह में कौन कौन से देश ने शारीरिक व्यायाम का प्रदर्शन किया? इसका आंसर है स्वीडन, डेनमार्क, इंग्लैंड, हंगरी तथा जर्मनी। ठीक है, जो प्रथम लिंगियाड समारोह था उसमें कौन कौन से देश ने शारीरिक व्यायाम का प्रदर्शन किया था, उसका आंसर है, इसका आंसर है आपका स्वीडन, डेनमार्क, इंग्लैंड, हंगरी तथा जर्मनी। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 115, पर हेनरिक लिंग की याद में पहला लिंगियाड तेरह सौ उनतालीस ईस्वी में आयोजित किया गया, तो दूसरा कब आयोजित किया गया था? ठीक, क्वेश्चन एक बार ध्यान से सुन लीजिए। पर हेनरिक लिंग की याद में पहला लिंगियाड तेरह सौ उनतालीस ईस्वी में आयोजित किया गया और दूसरा कब आयोजित किया गया? इसका आंसर है उन्नीस सौ उनचास में। ठीक है, आपका जो पहला लिंगियाड है उसका भी सन पूछ सकता है और दूसरे का भी सन पूछ सकता है, तो ध्यान रखिएगा कि दूसरा आपका उन्नीस सौ उनतालीस उनचास ईस्वी में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 116, हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल अमरावती की एक टीम ने किस लिंगियाड में भारतीय संस्कृति और उसकी पद्धति का प्रदर्शन किया? ठीक, हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल अमरावती की एक टीम ने किस लिंगियाड में भारतीय सांस्कृतिक व उसकी पद्धति का प्रदर्शन किया? इसका आंसर है उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में द्वितीय लिंगियाड स्टॉकहोम में। ठीक है, उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में द्वितीय लिंगियाड में लिंगियाड में स्टॉकहोम में, ठीक है, स्टॉकहोम में। तो ये आपका इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा। मैंने आपको बताया कि लिंगियाड से जितने भी क्वेश्चन बनेंगे सारे इंपॉर्टेंट हैं, उसको ध्यान से पढ़िएगा आप। ठीक, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 117, स्वीडन में शिक्षा व्यायाम किससे संबंधित है? स्वीडन में शिक्षा व्यायाम किससे संबंधित है? इसका आंसर है बच्चों से। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 118, स्वीडन में औसत व्यायाम का संबंध किससे है? स्वीडन में औसत व्यायाम का संबंध किससे है? इसका आंसर है त्रुटियों को दूर करना। ठीक है, त्रुटियों को दूर करना औसत व्यायाम से संबंधित था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 119, स्वीडन में लड़के लड़कियों की आयु के अनुसार क्रियाओं का विभाजन किसने किया? स्वीडन में लड़के लड़कियों की आयु के अनुसार क्रियाओं का विभाजन किसने किया? इसका आंसर है जालमर लिंग ने। ठीक, जालमर लिंग ने लड़के लड़कियों की आयु के अनुसार क्रियाओं का विभाजन किया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 120, किस देश के प्रत्येक विद्यालय में तैराकी की परीक्षा ली जाती थी? किस देश के प्रत्येक विद्यालय में तैराकी की परीक्षा ली जाती थी? इसका आंसर है स्वीडन। ठीक है, ये सब सारे क्वेश्चन कुछ बन रहे थे तो मैंने, मुझे लगा कि आप लोगों को बता देना चाहिए, आपकी जानकारी में होनी चाहिए। ठीक है, तो ऐसा ना हो कि लिंग आपके स्वीडन से कुछ भी पूछ ले और नहीं कर पाए उसको, तो मेरी तरफ से यही कोशिश है कि एक छोटा सा भी क्वेश्चन अगर इस टॉपिक से बन रहा है तो उसको भी मैं आपको दे सकूँ। तो ये सारे क्वेश्चन है आपके।
ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 121, लिंग यार्ड मनाने का उद्देश्य क्या था? लिंग यार्ड मनाने का उद्देश्य क्या था? इसका आंसर है स्वीडन में जिम्नास्टिक को लोकप्रिय हो। ठीक है, स्वीडन में जिम्नास्टिक लोकप्रिय हो, लिंग यार्ड मनाने का यही उद्देश्य था। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और अच्छा लग रहा हो, हेल्पफुल लग रहा हो तो अपने फ्रेंड्स में भी इसको आप शेयर कर सकते हो, तो प्लीज़ आप शेयर करो। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिए ताकि मेरे जितने भी आपको नए वीडियो हैं आपको मिल सके। ओके, तो चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 122, royal central institute of gymnastic कहाँ पर है? Royal central institute of gymnastic कहाँ पर है? इसका आंसर है स्टॉकहोम में। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 123, स्वीडन में उपकरण सहित व्यायाम में क्या सम्मिलित नहीं था? स्वीडन में उपकरण सहित व्यायाम में क्या सम्मिलित नहीं था? इसका आंसर है हाथ, पैर, सिर और कमर का व्यायाम। ठीक है, हाथ, पैर, सिर व कमर का व्यायाम नहीं सम्मिलित था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 124, स्वीडन में शारीरिक शिक्षा का नियंत्रण कौन करता है? स्वीडन में शारीरिक शिक्षा का नियंत्रण कौन करता था? इसका आंसर है शिक्षा बोर्ड। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 125, पर हेनरिक लिंग ने कौन सी पुस्तक की रचना की थी? पर, पर हेनरिक लिंग ने कौन सी पुस्तक की रचना की थी? इसका आंसर है जनरल प्रिंसिपल ऑफ जिम्नास्टिक। ठीक है, जनरल प्रिंसिपल ऑफ जिम्नास्टिक की रचना पर हेनरिक लिंग ने की थी। फ्रेंड्स, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को रोक के पॉज करके जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 126, जालमर लिंग कौन था? जालमार लिंग कौन था? इसका आंसर है पर हैंडलिंग पर हेनरिक लिंग का पुत्र था। ठीक है, जालमर लिंग आपका ये पर हेनरिक लिंग का पुत्र था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 127, जालमर लिंग का पूरा नाम क्या था? जालमार लिंग का पूरा नाम क्या था? इसका आंसर है हजालमार फेडरिक लिंग। ठीक, हजालमार फेडरिक लिंग था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 128, स्वीडन में व्यायामों को डॉक्टरी जिम्नास्टिक के रूप में मान्यता प्रदान करने का श्रेय किसे जाता है? इसका आंसर है पर हेनरिक लिंग ने। ठीक है, यानी कि पर हेनरिक लिंग ने साधारण जो आपके व्यायाम होते थे स्वीडन में उसे डॉक्टरी जिम्नास्टिक के रूप में मान्यता प्रदान कराई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 129, पर हेनरिक लिंग के अलावा स्वीडन में शारीरिक शिक्षा के इतिहास में कौन कौन से नाम उल्लेखनीय हैं? ठीक है, इसमें पूछ रहा है कि आपके स्वीडन के इतिहास में शारीरिक शिक्षा के विकास में पर हेनरिक के लिंग के अलावा और कौन से नाम उल्लेखनीय हैं जिन्होंने शारीरिक शिक्षा का विकास में अपना योगदान दिया था। तो इसका आंसर है आपका लार्स गेब्राइल।
ठीक है, लार्स गैब्राइल नॉटिंग, और दूसरा है आपका गुस्तो नेबलाउस व जालमर लिंग। ठीक है, एक बार नाम फिर से सुन लीजिए, लार्स गैब्राइल नाटिंग, दूसरा है आपका गुस्तो नेबलाउस व तीसरा है आपका जालमर लिंग। ये चार ऐसे लोग थे जिन्होंने काफ़ी योगदान दिया था। इसमें आपका पर हेनरिक लिंग और जालमर लिंग विशेष रूप से उल्लेखनीय हैं। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर वन थर्टी, एक सौ तीस, प्रारंभ में स्वीडन में शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य क्या था? प्रारंभ में स्वीडन में शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य क्या था? इसका आंसर है कुशल सैनिक निर्मित करना। ठीक है, स्टार्टिंग में जो स्वीडन का आपकी शारीरिक शिक्षा का मुख्य उद्देश्य था वो था कुशल सैनिक निर्मित करना। और क्वेश्चन नंबर वन थर्टी वन है, एक सौ इकतीस, बाद में स्वीडन में शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य क्या बन गया? ठीक है, बाद में स्वीडन में शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य क्या बन गया? इसका आंसर है जिम्नास्टिक का विकास। ठीक है, बाद में आपके चल के स्वीडन में शारीरिक शिक्षा का मुख्य उद्देश्य हो गया कि जिम्नास्टिक का विकास करना। ठीक है फ्रेंड, हमारा आज का प्रश्न है, किस खेल को मुसलमानों ने भारत में प्रचलित किया? क्वेश्चन एक बार फिर से सुन लीजिए, किस खेल को मुसलमानों ने भारत में प्रचलित किया? इसका आंसर आप अपने कमेंट्स बॉक्स में जरूर दीजिएगा और पिछले वीडियो का आंसर मैं इसके, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहां से चेक कर लेना। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ प्लीज़ ढेर सारा लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और अपने दोस्तों में भी इसको शेयर कीजिए। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि सब्सक्राइब कर दीजिए। Okay, thank you so much and all the best.